इस कारिक्रम के पुर्ण्यार जखें बसंत अनिला राकेश, अलका वरंड, स्रिष्टी सिधार्थ, रितिका श्रेयांश, पूजा सलोनी, सिधार्ची, सावी, अन्श, मिधान, अन्य, मोहांश एवं समस्त जांजरी परिवार, इंद्रविहार, कोटार, राजस्तान, नमो सेदान, नमो आईरियान, नमो वशायान, नमो लुई सव साहुनं, एसो पंच नमो यारो, सव पाव पेडाशनो, मंगलानं चसव बेसिं, पड़िम महवई मंगलं, पड़िम मंगलं, हवई मंगलं, विल्मावीर भग्वान नहीं, दसलक्षन महा पर्वकी, आचा शीदी सागर जी महराज जगी, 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 आचा शीदी सागर जी मह नरक पहुंचा सुरंग में नारद गया क्या आपको जाना है आपको कहीं पर जाना है आपको दूसरे गाओं में जाना है दूसरे शहर में जाना है आपको दूसरे देश में जाना है तो ट्रेन चाहिए प्लेन चाहिए और आपको मोक्ष में जाना है तो सत्य चाहिए सत्य का सवार सत्य का सवार वो जहां चाहिए वहां पहुँच जाता है चाहिए बात मोक्ष में पहुँचने की हो बात चाहिए बात चाहिए मोक्ष पहुँचने की हो या बात चाहिए क्या संसार के सुखों तक पहुशने की कुछ भी पाना हो कुछ भी पाना हो दुनिया के दौलत पानी हो यह जो परम एश्वरिवान है जो परम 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 एश्वरिवान उस परमात्मा तक की यात्रा करनी हो तो फिर जरूरी होता है कि हम सत्य का साहरा लें और अभी इसी अजमेर की बात है अभी इसी अजमेर की बात है भाई साब तर्बूज वाले के दुकान पर गए बड़ी अटर्बूज दे दे तर्बूज वाले ने का ग्यारंटी है चेलेंच है बिलकुल लाल लिकलेगा बिल्कुल सो परसेंट मीटा रहेगा भाई साब घर गए घर गए, तरुबूज के दो पीस किये तरुबूज की फांग बनाई तरुबूज को जैसी उन्होंने शल लिक ये जैसी तरुबूज दो तुकड़े किये वो बिल्कुल सफेद था बिल्कुल फीका था, गुस से कि मारे तम दमाखे आए, तरुबूज वाले के पास उसे कहते हैं, तुने क्या दे दिया जो बिल्कुल सफेद है वो बिल्कुल फीका है तरुज वाला बोलता, रे भाई साब गलती हो गई, शुगर फी तरुज आया था, इस्पेशल डाइबिटीज वालों के लिए कंपनी ने तरुज बनवाया था, पैदा करवाया था इस्पेशल तरुज है, डाइबिटीज वालों के लिए बड़ा महेंगा है, मैं धून रहा साब, लेकिन आप तो ऐसे ले जाओ ऐसी दे दिया उसको, और वो मजे से ले भी गया, बताओ तो ब्यापार में बज्जस में जूट का तो कदम कदम पे सारा लेते हैं आप लोग, गरस्ती में परिवार में, दुनियादारी में कदम कदम पे जूट का सारा लेते हैं लेकि सत्त धर्म आपको बताता है सत्त धर्म आपको सिक्षा देता है कि कभी ने कभी, एक छण के लिए एक मिनिट के लिए हम कुछ छणों के लिए सत्त का भी जीवन जीएं और जब दिल से सत्य का जीवन जीने लगते हैं तो कुछ छुणों का सत्य है जो आज इतना से सत्य है दीमी से वह इतना बड़ा होता फिर वह इतना बड़ा होता फिर वह इतना बड़ा होता सत्य इतना विशाल बन जाता है सत्य इतना विशाल बन जाता है कि बड़े बड़े जहाज आके उस सत्त में समा जाते हैं पिशली देनो क्या कि या बिक्रांट का लोकारपन किया गया क्या जहाज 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 को जहाज पर रुकाया जाता है क्या बोलते है विमान वाहक पोथ वो समर्पित किया गया देश को दग्यानिकों ने, सेनिकों ने वो जब ज़ैसे वो फोथ हाथ में आया ज़ैसे इतना बड़ा भारी जहाज हाथ में आया सेना की ताक्द बढ़ गई सेन्गों के चैरे पर एक अजब کی समाइल, घजब की मुसकरहाच बेड़ी गर्वे की भाव ना पैदा हो गई तो जब कोई अस्तस्त्रात में आता है जब कोई अस्तस्त्रात में आता है तो क्या पुलिस वाले की सेना की ताकत बढ़ जाती है जब सत्तक अस्त्रात में आता है तो धरमात्मा की ताकत बढ़ जाती है धर्म को मजबूत बनाने के लिए ये छण बिले हैं परूशन महापर्व के हम हरो चिंतन कर रहे हरो सोच रहे हैं ना सिर्फ चिंतन कर रहे हैं बल्कि उस दे सामें हम आगे बढ़ते जा रहे हैं उस सब्त धर्म का पालन करने के लिए आचरें वट्टे के इरसाम में लिखते हैं मूलाचार में लिखते हैं क्या कि पैशूने जब इरशा की भावना पैदा होती है जब चुगली की भावना पैदा होती है जब किसी का दिल दुखाने की भावना पैदा होती है जब कठोर वचन बोलने की भावना पैदा हो तो इन भावनाओं से क्या होता है इन भावनाओं से एफ रख पड़ता है हमारे मूँव से असत्य निकली जाता है भली सत्य हैं भली सत्य हैं इक सत्य का फल क्या हो रहा है असत्य के जैसा असत्य की तरह हो रहा है तो दिल दुखाना भी हिंसा है हसत्य का उद्देश क्या होता बताईए जिते पाँच महावरते पाँच के पाँच महावरत मुनिराज की अठावीश मलगुन इनका निचोड इनका सार एक शब्द में तो सब्द का नाम है हिंसा और जहां हिंसा हो रही है जहां किसका दिल दुखरा है उसे असत्त की कटेगरी में असत्त की शेणी में उसे रखा जाता है तो इतना सूच बहुता असत्त है जहां दिल में दुख जाए दुरूपदी ने कहा गाता अंदे की अउलाद दुन्दी होती है सच का मनलब सत्यम सिवम सुंधरं सत्यम सुंधरता भी होना जुरूरी हो जाया करती है तो बस यही वो चीज जो हमको सीखने को मिलती है धर्म किस भाव में आकर के प्रॉशंट पर रखेर दौरान कि हम सत्य वो सत्य बोले जो सत्य पेड भर सके त्रप्ती दे सके आनंद दे सके सकून दे सके बाप बोलता बेटे को बेटा काम कर जा उग ईगिलाव पानी लेकर कि आ बेटा बोलता नाई बच्चा बोलता नाई नाई लाओंगा तुसके जो बड़ा भाई होता है बड़ा भाही बेटा होता, बड़ा भाही बोलता है पापा ये बत्तमीचे ये पानी नहीं लाएगा ये पानी लाने वाला नहीं आपते काम करो आप खुँझ जाकर पानी ले लो और ये काम करो, लोट किया हो तो एक ai गिलास मेरे भी लेकर करके आना, यह गिलास मेरे लिए लेकर करके आना, तो कुछ लोग जिन्दगे मैंसे होते हैं, जिन्दगे में गदा मुझे हमाली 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 करते रहते हैं, कभी इसके लिए जीवन जीते हैं, तो कभी उसके लिए जीवन जीते हैं कभी उसको सुक दे रहे हैं कभी उसको सुक दे रहे हैं कभी उसकी भलाई कर रहे हैं तो कभी उसका सयोग कर रहे हैं तो कभी उसकी मदद कर रहे हैं तो कभी उसको सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन दुनिया भर का सपोर्ट करते करते भलाई करते करते मदद करते करते खुद की मदद करना भूल जाते हैं खुद का सपोर्ट करना भूल जाते हैं और खुद का सपोर्ट करने के लिए आज उत्तम सद्ध धर्म की पूजा करी और उत्तम सद्ध पर प्रवचन सुनने के लिए आप लोह आपर बैठे हुई हैं और आप खुद दिल पे हाथ रखके बोलो, कोई कह दें तो जूटा अदमी है, जूटा अदमी है, किसी ने इतना कह दिया जूटा अदमी है, तो बताइए, उस इंसान की क्या image रही, क्या इज्जत रही, यह जो होती है, उलते हैं उसको मूच, बोलते हैं ना मूच, यह जूखनी नहीं जाइए, तो मूच जूगती है, यहा मूच तो यहाँ पर होती है, लेकि जूखती कैसे, जो फीतर जीव होती ना जीव, जीव यह जीवच मूच को नीचे जुपा दिया करती है, शब्दों का सम्मान सारा, खत्यों जाया करते हैं, आजम से जहां प्यांकर बैटने थे कितना सुन्दर तरश्टे बता हूँ अब ये पूजा के धालियां रखे हुई है निरवान लाडू समर्पित हो चुके हैं निरवान लाडू रखे हुई है चावल का धेर लगा हुआ बता ही है मुझे दो चा दिन पहले किसे इंसान ने बताया बोले कि वो एक आदमी बजार का भोजन ने करता था रात में भोजन ने करता था और वो उसे कैंसर हो गया कैसे कैंसर हो गया उसे सिरफ एक आदत थी चाई पीने की वो सिरफ चाई पीता था वो चाई कैसे पीता था पलास्टिक थेली में चाई आती थी तो उस थेली से प्लास्टिक के थेली की चाय से उसे कैंसर रोगा बताओ उस प्लास्टिक के थेली ने कैंसर दे दिया मैं तुरंट पेन उठाया मन में चंतन पैदा हुआ उस व्यक्ति के विभीशिका पर उस व्यक्ति उस परिवार के दर्द पर मुझे कुछ चिंतन मन के अंदर पैदा हुआ कि वो थेली वो थेली अगर कैंसर दे सकती है वो सिंपल से थेली अगर कैंसर दे सकती है तो पूजा की धाली कैंसर क्यों नहीं मिटा सकती है मन का कैंसर क्यों नहीं मिटा सकती है तो मन के आत्मा के कैंसर को मिटाने के लिए यह पूजा कि धाली हुआ करती है धरमे का नुष्ठान हुआ करती है formation पर होग अराधना हुआ करती है आज हम सॲियाँ पर बैटेविये हैं हम सोचें हम सोचें हम यह सोचना शुरू करें कि भली भारत को विश्व की top 10 economy में शामिल कर लिया गया है पर क्या हम को परमात्मा की लिष्ट में परमात्मा के अकाउंट में सज बूलने वालों की top 10 की लिष्ट में सम्मिलित किया है कि नि किया है top 10 ही top 20, top 50, top 100 कभी तो ऐसा जीवन में होना चाहिए आप ऐसा नियम मनाईए दिन बर में 10 मिट के लिए या 20 मिट के लिए या आदे घंटे के लिए या एक घंटे के लिए 9 से 10 या 10 से 11 या 11 से 12 या 12 से 8 या 1 से 2 लिकिन सोने से पहले उठने के बाद में में 10 मिट के लिए सत्य बूल लेका नियम लूँगा महाबरत वली कहानी दोणाचारे ने पढ़ाया सारे शिष्यों को सत्यमव, सत्य बोलो, सत्य बोलो महाबरत की बड़ी प्यारी कहानी सत्य बोलो, सत्य बोलो अगले दिन याद करके आना क्या पढ़ाया मैंने सब बच्चे याद करकिया है सारे पांड़ों, चारों पांड़ों याद करकिया है, युदुष्टर को याद नहीं हुआ, सो कर सो कोरों याद करकिया है, सत्ते बोलो, कल का लेसन था, सत्ते बोलो, सत्ते बोलो, युदुष्टर ने याद नहीं किया, युदुष्टर ने याद नहीं किया, ठीचर ने प ज़ा सच भूल सज ब agreement कर साइब हुदे हैं कि उनका रध्थ माखर के द् हिद्ध में धर्ती स़ चार अंगुल ऊचा चलता था एक दिन ऑने सान planting क्या मूं झूट निकल गया क्या मूं झुट निकल गया राजी थी कर गती ज solche υड देन को मैं जीतन Secber thumb एक जूट मूँ से निकल गया, क्या है? जूट मूँ से निकल गया, और अस्वस्थामा मर गया, अस्वस्थामा मर गया, वो धीमे से बूल दिया, क्यों बोला, अस्वस्थामा के पिता, दुणाचारी है, उनको हराने के लिए, इंको डिप्रेशन में लाने के लिए जूट च्रत भॉल दिया शवस्तामा मर गया दुड़ा जार ने सोचा कृपा जार ने सोचा यह सक भॉलता है जुट नहीं भॉलता है जसा सना उन्होंने भाख प्रे बेटा मर गया हातिया डाल दिये उनको जो टीरी के बिचे हावे गया देमेह मॉलत था सहसा मर गया धीमे से बूला क्या मोलोब हाथी मरा कि इनसान मरा सेफ एक बार जीवन में जूट बोला सवरत धर्दी पे दस गया धर्दी पर वापस नीचे उतर आया, सत्त की वो ही महीमा होती सत्त की महीमा वो होती, सत्त की आपको हलका बना देता निर्भार आपको जीवन के अंदर बना दिया करता है भले असत देखने में सुन्दर लगता है भले जूट का साहरा लिने से कुछ जीवन में सुन्दरता पैदा होती, कुछ पैसा मिलता है कुछ समान के प्राप्ति होती है उसे बावजूत भी भूलते हैं ना जूट के पेर नहीं होते हैं पिछले दिनों हम भीहार हो रहा था तो बताया है आना सागर बड़ा तालाब है आना सागर दुनिया देखने आती इतना बड़ा तालाब है बुले उसमें जलकुम्भी जलकुम्भी पैदा हुई उसके उपर एक बनस्पती होती देखने में बहुत सुन्दर लगती है जलकुम्भी देखने में बहुत सुन्दर होती है लेकिन इस बावजूद भी पानी को सत्यानास कर देती है बद्वू पैदा कर देती है अक्सियन खतम कर देती है पानी में जो जानवर रहते हैं मशलिवगर होती है, वो मर जाते है, जल गुम्पमि के पैदा होने से देखने में ज़ने में सुन्दर हैं, तो धजल्ट बड़े ख circなので, बड़े खतरनाक पैदा होती हैं, ऐसी जो सफ्तका, जो सहरा लेते हैं, वो बीतरे से सुन्दर हो जाते हैं, तो हमको जन्मानी उठाके देखना च्क्रोद से लोव से डर से हसी मुझाक में असत्ते कई बार मुझसा निकल जाया करता है असत्त बोल तो कुछ बिगड़ता नहीं है असत्त बोल तो कुछ नहीं बिगड़ता है कुछ भी घाटा नहीं होता है लेकिन एक बड़ा भारी घाटा होता है क्या घाटा होता है घाटा यह होता है हम जहां पाउशने के लिए बने होते हैं हम जो पाने के लिए धरती पर आये होते हैं वो नहीं पा सकते हैं वो नहीं बन पाते हैं जहां पाउशना हमारा भवितब्द होता है जहां पहुंस ना, जिन नंजिलों को पाना, जिस खुशी को पाना, हमारा जन्मसिद्ध दिकार होता, खुशी हमें नहीं मिल पाती है, क्यों नहीं मिल पाती है, क्या अ यथा वचन, जो चीज जैसी है, उसको वसक्वर सुरूप पेश नहीं किया गया, आपको मालूम पड़ मैंने तो कुछ और बोला था लेकिन मेरी बातों को किसी और रूप में तोड़ मरोड की किसी और के सामने पेश किया गया राज़नीतीय में क्या होता बता यहाँ यही तो छल का पड़ता है यही तो शटींतर होते है ओमा सामय आचाद में यही बात तो आपको बोली है आपको जीविन को सुन्दर बनाने के लिए आया था वचन सवासिद्धी में पूजपास स्वामी लिखते हैं मूला चाने वट्टेकेर स्वामी लिखते हैं आया था वचन आयत हमनलब जो जैसा है उसको वैसा ना कैना किसी और रूपने तोड़ मुरो के पेश कर दिना उसको बोलते है यह था वचन एक और होता है क्या बोलते हैं ऐसा ही है दरद्वच्छेत्र काल भावक के पिक्षा नहीं करना परस्तिती का, माहूल का आकल नहीं करना, अंदाज नहीं करना क्या ये ऐसा ही है चीजें ऐसी रहने वाली है लोग तो ऐसे ही है इसो क्या बूलते हैं तो अनिकांदबाद का उप्यूग नहीं करना शादबाद का उप्यूग नहीं करना दूसरे के दिल का, दूसरे के भावनाओं का ख्याल नहीं करना दूसरे के सोच, दूसरे के विचार दूसरे का चिंतन दूसरे का जीवन उगया चुले भालगा है मुझे बस मेरी मन की करनी है मुझे बस मेरी मन की करनी है तो जहां ऐसी बाहना पैदा होती हैं हम औरों का खयाल रखना छोड़ देते हैं औरों को सम्मान देना छोड़ देते हैं औरों को नजर हड़ जाती मात अपने अपने उपना नजर इकत्रित हो जाती सेल्फ कॉंसंटेट मतलब स्वार्थ कदश्टी कोण बहले शुख बूला है उस सच जूट से भी जाता ख़तरनाक और जहर की तरह हो जाया करता है तो सातर वचन सुनने से साधूसंत को चणो बैठने से हमें जो पलब्दी होती जो में हासिल होता हूँ हासिली होता है हम ऐसा वाला सच बूला सीखते हैं जो सच इस जीवन में भी हमको सयोग करता है और आने वज़ जीवन में भी हमें सयोग देना शुरू कर दिया करता है जिसे पने कल लेक रहा था बादल है बादल है बता उपर पानी है धरती के उपर आसमान में पानी है और जब बादल बरसेंगे वही पानी जमीन पर धर्टी पर आ जाएगा इस बादल ने पानी आया कहां से बताईए समुद्र से आया है जहां जहां जो जो भी बादल है भली रिगिस्थान के एरिया है भली यहां पर दूर दूर तक समुद्र नहीं है लेकिन पानी जहां से भी आया है समुद्र से ही आया है कितना खारा पानी समुद्र का कितना खारा पानी होता समुद्र का बताईए आप वो ऐसा खतरना खारा पानी समुद्र का बादल आते हैं उस पानी को मीठा बना के आप खेत ने बरसाते थे खेत में उतार देते हैं बादल बादला समुद्र के पानी को मीठा बना के खेते में उतार देते हैं मुनराज जिन्वान के ग्यान को सुन्दर बना करके आसान बना के दिल में उतार दिया करते हैं तो ग्यान दिल में उतारता ग्यान जहां का भी है जहां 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 जिते भी सत्य की प्रामाने की जीवन अगर जिया है, तो वजर ही सत्य का सहरा, उसके पाप सत्य के मजबूती, सत्य दिल को मजबूती डेता जो असत्य व्यक्ति बूलता है. कि अ कि झाल झाल, आज भ пытना हम की की बूलता है.